सवाल नंबर एक, निम्नलिखित में से किसे वर्गिकी का पितामह कहा जाता है? A Engler, B Linnaeus, C अरस्तु, डी लैमार्क। इसका सही जवाब है लीनियस। सवाल नंबर दो, सूक्ष्मजीव मिलते हैं? ए रेतीली मिट्टी में, बी लवण युक्त पानी में, सी दलदल भूमि में, डी इन सभी में। इसका सही जवाब है इन सभी में। सवाल नंबर तीन, विषाणु वृद्धि करता है? ए जीवित कोशिका में, बी चीनी के विलयन में, सी मृत शरीर में, डी पानी में। इसका सही जवाब है जीवित कोशिका में। सवाल नंबर चार, साबूदाना किससे बनाया जाता है? A Pinus, B Cedrus, C Juniperus, D Cycas. इसका सही जवाब है साइकस। सवाल नंबर पाँच, फलों का अध्ययन कहलाता है? A phenology, B pomology, C agrostology, D ethology. इसका सही जवाब है पोमोलॉजी। सवाल नंबर छह, अधिनाम पद्धति के प्रतिपालक हैं? A Darwin, B Theophrastus, C Linnaeus, D Hippocrates. इसका सही जवाब है लीनियस। सवाल नंबर सात, जीवाणु की खोज सर्वप्रथम किसने की? A Robert Koch, B Louis Pasteur, C Leeuwenhoek, D Robert Hooke. इसका सही जवाब है ल्यूवेनहॉक। सवाल नंबर आठ, जिन पौधे पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते क्या कहलाते हैं? A bryophytes, B pterophytes, C आवृत बीजी, डी अनावृत बीजी। इसका सही जवाब है अनावृत बीजी। सवाल नंबर नौ, जीवाणुओं की साधारण आकृति क्या होती है? ए सर्पिल, बी गोल, सी छड़ रूपी, डी कॉमा रूपी। इसका सही जवाब है छड़ रूपी। सवाल नंबर दस, जो जीवाणु आकार में सबसे छोटे होते हैं क्या कहलाता है? ए वाइब्रियो, बी गोलाणु, सी दंडाणु, डी स्पाइरिला। इसका सही जवाब है गोलाणु। सवाल नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है? ए पीलिया, बी तपेदिक, सी चेचक, डी ये सभी। इसका सही जवाब है तपेदिक। सवाल नंबर बारह, मानव की आंत में पाया जाने वाला जीवाणु है? A Escherichia coli, B Corynebacterium, C Vibrio cholerae, D इनमें से कोई नहीं।
इसका सही जवाब है एशेरिचिया कोलाई। सवाल नंबर तेरह, एंटीबायोटिक्स अधिकांशतया पाए जाते हैं। ए आवृतबीजियों में, बी कवकों में, सी विषाणुओं में, डी जीवाणुओं में। इसका सही जवाब है जीवाणुओं में। सवाल नंबर चौदह, निम्न में से सबसे छोटा जीव है? A mycoplasma, B yeast, C विषाणु, डी जीवाणु। इसका सही जवाब है माइकोप्लाज्मा। सवाल नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु के कारण होता है? ए पेचिस, बी हैजा, सी चेचक, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है हैजा। दोस्तों, जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि ऐसी वीडियो आप तक जल्दी पहुंच सके।